हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी प्यारे बच्चे स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो बच्चों, आप आ चुके हैं class 9th में, पर class 9th में आने के बाद भी ऐसा नहीं है कि बहुत सारे बच्चे ऐसे हों जो class 9th को सीरियस ना ले रहे हों। आप में से बहुत सारे बच्चों ने बोला कि मैम आप हमें बताइए कि हमें class 9th में ऐसा क्या करना होगा जो हम topper बन पाएँ। तो बच्चों, आज ये सेशन उन सभी बच्चों के लिए है जो सपना देखते हैं class 9th में topper बनने का। बच्चों, पहली चीज़ तो ये कि जो लोग, जिन लोगों ने सोच के रखा हुआ है बहुत ही अच्छी बात है, पर बेटा जी आप में से अगर कोई ऐसा बच्चा है जो सोच रहा है कि क्लास 10th में जब पहुंचेंगे तब देखा जाएगा, तो बेटा जी देख, आ, किसी ने कहा है ना, जब नींव मजबूत होती है तो उसके ऊपर की जो इमारत होती है उसमें अपने आप मजबूती आती है। बच्चों, ये नींव class 9th है जो बेटा जी आपके ऊपर इमारत, जो इमारत खड़ी करेगी 10th में, 11th में, 12th में, वो बेटा जी मजबूती जो है वो class 9th ही डिसाइड करेगी। तो आपको class 9th को बहुत ही सीरियस लेके चलना है, क्योंकि बेटा देखो, हमेशा मैं एक ही बात कहती हूँ कि अगर आपकी आदत है, एक आपके अंदर आग है, जुनून है topper बनने का, तो बेटा जी आ, ये जो आग, जो बेटा जुनून है ना, ये कंटिन्यू रहता है, ये क्लास के साथ नहीं आता। अगर आप class 9 से ही ठान के रखे हो कि नहीं यार मुझे तो टॉप करना है, तो बच्चों क्लास 10th तक आते आते आपको पता होगा कि टॉपर्स रियल में करते क्या हैं। आप वो सारे एक्सपेरिमेंट class 9th में ही कर चुके होगे। जब आप क्लास 10th में पहुंचोगे तो आप वो गलतियां नहीं करोगे जो class 9th में आप कर चुके होगे। तो बेटा जी अगर आप class 9th के topper हैं तो क्लास 10th में टॉप करना आपके लिए बेहद आसान होगा कंपैरेटिवली उस बच्चे से जिसने class 9th में पढ़ाई नहीं करी है। तो बच्चों, उम्मीद करती हूँ इसी के साथ कि आप सभी बच्चे class 9th से ही जो है अपना अच्छा स्कोर करेंगे, class 9th को सीरियस होकर पढ़ेंगे। तो चलिए बच्चों, जानते हैं कि वो कौन सी 5 आदतें हैं जो आपको topper बनाती हैं। बच्चों, सबसे पहली चीज तो ये देखिए, आपका बेटा जो एग्जाम होगा वो 2025 में होगा। अब बच्चों, topper बनने के लिए आपको करना क्या होता है, आपको ओवर थिंक नहीं करना होता, आपको दिन भर बैठ के सोचना नहीं होता है, आपको एक्शंस लेने होते हैं। जब हम ज़्यादा सोचते हैं, एक्शंस नहीं लेते हैं, तो बच्चों सिर्फ और सिर्फ हमारा टाइम वेस्ट होता है, हम स्ट्रेस में जाते हैं। बच्चों, आपको अपने ऊपर विश्वास रखना है कि यार मैं कर सकता हूँ, खुद पर भरोसा रखना है, पॉजिटिव होके रहना है। और अगर आप पूरे शिद्दत से बेटा मेहनत करोगे तो बच्चों ये प्रकृति, ये नेचर किसी के साथ ही बेटा भेदभाव नहीं करता है। अगर आपने मेहनत करी है आपको उसका रिजल्ट बेटा जरूर मिलेगा, शत प्रतिशत मिलेगा। कहते हैं ना कि भगवान के घर देर है लेकिन अंधेर नहीं, राइट। तो बच्चों चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा जी पूरे पॉजिटिविटी के साथ। बच्चों सबसे पहली चीज तो कि आपको पता है क्या topper के पास ऐसा नहीं होगा कि कोई एक्स्ट्रा दिमाग होगा, Topper के पास ऐसा नहीं कि उसका सिलेबस अलग होगा, नहीं, सेम बच्चों जो है रूटीन है ना, सेम बुक, सेम बेटा जो है क्लास, सेम बच्चों आपके पास जो संसाधन है वही उसके पास भी है, सेम टाइम भी बेटा जो उसके पास है वो बच्चों आपको एग्जाम में जो टाइम मिल रहा है वही उसके पास जो टाइम है, एग्जाम में जो कॉपी आपको भरनी है वही सेम कॉपी उसको भरनी है। पर जो डिफरेंस बेटा आता है वो सिर्फ और सिर्फ डेडिकेशन में आता है, सिर्फ और सिर्फ बेटा जो डिफरेंस आता है वो माइंडसेट का आता है, मेहनत का आता है, लगन का आता है। तो अगर आप सही से मेहनत करते हो, सही से बेटा जो है पढ़ाई करते हो, पूरे डेडिकेशन के बेटा साथ पढ़ाई करते हो, तो नो डाउट कि आप भी बेटा Topper होंगे, है ना। अरे कब तक दूसरों को बेटा हम जो है Topper बनते हुए देखेंगे, राइट। कभी हम अपने माँ बाप को खुद भी तो मौका दें कि जब वो पेरेंट्स टीचर मीटिंग में आए तो टीचर प्राउड से आपका नाम ले रहे हो कि इस बार आपके बच्चे ने टॉप किया। और बेटा सोच के देखो कि वो मोमेंट हमारे पेरेंट्स के लिए कितना प्राउड का बेटा मोमेंट होगा, और उस टाइम पर उनकी आंखों में बेटा जो खुशी होगी, जो चमक होगी बच्चों, उसको शायद है ना कि वो उनके अलावा और कोई फील नहीं कर सकता, आपके बेटा अलावा और कोई फील नहीं कर सकता है। तो बच्चों उम्मीद करती हूँ कि आप अपने माँ बाप को ये मौका जरूर देंगे बेटा, जरूर उनको प्राउड फील करवाएंगे। अब हमें करना क्या होगा, बहुत ही बच्चों सिंपल से फाइव रूल्स फॉलो करने हैं, ज़्यादा रूल नहीं है, फाइव रूल्स फॉलो करने हैं। और उस रूल की बच्चों जो शुरुआत है वो सबसे पहले इसी क्वेश्चन के साथ होती है कि मैम शुरू कैसे करें, हम कितने घंटे पढ़ाई करें, हमें चौदह घंटे पढ़ना है कि पंद्रह घंटे पढ़ना है, मैम मोबाइल चलाना छोड़ना पड़ेगा क्या, अपने दोस्तों से बात करनी छोड़नी पड़ेगी क्या? नहीं, देखो घंटे डिसाइड नहीं करने हैं, है ना, घंटे डिसाइड नहीं करने बच्चों, हमें ये डिसाइड करना है कि हम हर दिन पढ़ाई करें। और अगर हम दो घंटे के लिए किताब के आगे बैठे हैं तो हमारे दिमाग में सिर्फ और सिर्फ बेटा जी कॉन्सेप्ट चलने चाहिए, वो जो हमने पढ़ा है वो हमारे दिमाग में छपना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप पढ़ तो पढ़ने बैठे तो हो पर आपका दिमाग कहीं और चल रहा है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप जो है किताबों का एक बैठ करके जो है पापा मम्मी को जो है गुमराह कर रहे हो, फोन चला रहे हो, नीचे से गेम खेल रहे हो, राइट। मोबाइल चलाना बेटा जी किस कोई गुनाह नहीं है, कोई पाप नहीं है बच्चों, तब तक बेटा पाप नहीं है जब तक आप इसको अपनी पढ़ाई के ऊपर हावी नहीं होने दे रहे हो। चार घंटे अगर पढ़ाई कर रहे हो, चार घंटे बेटा पढ़ाई करने के बाद अगर आप आधा घंटा फोन चला रहे हो तो बेटा कोई हर्ज नहीं है, पर आप आधे घंटे पढ़ाई करने के बाद दो घंटे तक फ़ोन चला रहे हो, ये बोल रहे हो कि अभी तो मैं पढ़ाई करके उठा हूँ और दो घंटे से लगातार फ़ोन पे गेम खेले जा रहे हो, बेटा जी वो पाप है, बेटा वो गलती है। ऐसा नहीं है कि बेटा आपको अपने दोस्तों से मिलना नहीं है, घूमना नहीं है, बेटा घूमना फिरना है, है ना। पर बच्चों ऐसा नहीं करना है कि आप पढ़ाई छोड़ करके, अपना होमवर्क छोड़ करके बेटा घूमने जा रहे हो, बच्चा वो गलत है। तो बच्चों पहली चीज़ आपको ईमानदारी के बेटा साथ पढ़ना है, आपको ऑनेस्टी के साथ पढ़ना है, आपको बेटा जी आ, जिस टाइम बेटा आप बैठ रहे हो फुली फोकस होकर बेटा पढ़ाई करनी है, राइट। अब बच्चों आते हैं उन फाइव रूल्स में बेटा सबसे पहला रूल है प्रॉपर टाइम टेबल। अगर आपके पास कोई फिक्स टाइम टेबल नहीं है, आप कभी भी उठ के बैठ जा रहे हो, आपने कभी भी उठ के पढ़ाई कर ली, बेटा आपको खुद नहीं पता चलेगा कि आपने रियल में कितनी पढ़ाई करी है, कितना आपको सिलेबस कंप्लीट हुआ है। बच्चों एक प्रॉपर स्केड्यूल है बनाना है, आप अपने अकॉर्डिंग बेटा स्केड्यूल बनाइए। आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनके स्कूल की टाइमिंग्स अलग-अलग होंगी। बच्चों एक बात आपसे कहना चाहूँगी कि देखो बेटा, आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनकी गर्मियों की छुट्टियां हो चुकी हैं। बेटा जून एंड बेटा जुलाई, ये दो महीने ऐसे होते हैं ना जिसमें हम पढ़ाई छोड़ देते हैं। इन बेटा दो महीनों में लगता है अरे जब जुलाई आएगी, जब अगस्त आएगा, मैं तब पढ़ाई करना शुरू करूंगा। बेटा देखो, मानती हूँ गर्मी हो रही है, मानते हैं बेटा कि छुट्टियां चल रही हैं, पर आपको बेटा मैं आपको दस घंटे पढ़ने के लिए नहीं कह रही हूँ, मैं इतना बेटा बोल रही हूँ कि आपको हर दिन पढ़ाई करनी है, ठीक है। अच्छा जरा सोचो बेटा, जरा सोचो कि अगर आप बेटा, अगर मान लो कि मान लो धोनी है या फिर विराट कोहली, आप जिसको बेटा जी जो है अपना जिसकी भी आप फैन हो, जरा सोचो क्या ऐसा होता है कि जब वो क्रिकेट नहीं खेलते हैं तो उस टाइम पर जो, जिस टाइम पर कोई बड़ा मैच नहीं हो रहा होता उस टाइम पर वो प्रैक्टिस नहीं कर रहे होते हैं? ऐसा नहीं है, वो हमेशा प्रैक्टिस कर रहे होते हैं। ऐसा थोड़ी है कि उनके पास छुट्टी नहीं है, वो तो जो है हॉलीडे मना रहे हैं। नहीं बेटा, वो हमेशा प्रैक्टिस कर रहे होते हैं। बेटा अगर प्रैक्टिस करना छोड़ दोगे बेटा भूल जाओगे कि कैसे हमें एंगल से बैट चलाना है कि छक्का लगे। बेटा ऐसे ही बिल्कुल अगर आप इन्हें दो महीनों के लिए बेटा किताबों का हाथ छोड़ दोगे तो बेटा पहली चीज तो बहुत पीछे हो चुके होगे, दूसरी चीज जब पढ़ने बैठोगे बेटा तो आपको लगेगा कि मुझे शुरू कहाँ से करना है। बहुत सारे बेटा जो है आ, मैं कह सकती हूँ बेटा जी गलत चीजें आपके साथ हो जाएंगी अगर आप जून जुलाई को बेटा जी छोड़ देते हो। आपको पढ़ना है, हमें जो है ज़्यादा नहीं पढ़ना है, बट हाँ हम तीन चार घंटे पढ़ेंगे, अपने स्कूल का समर वेकेशन का जो होमवर्क दिया गया है वो करेंगे। इसके अलावा हम अपना जो है अलग अलग एक्टिविटीज़ करेंगे, हम नई नई चीज़ें सीखेंगे, राइट। बेटा आप क्राफ्ट्स में टाइम स्पेंड करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। न्यूज़ पढ़ो बेटा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना। आप जो है रोबोट बना रहे हो, आप जो है बेटा जी नए नए प्रैक्टिकल्स कर रहे हो, बेटा करो, इसमें अपना टाइम लगाओ रादर देन मोबाइल में फ्री फायर खेलने से। बच्चों सेकेंड थिंग, आपको सही टाइम पर सिलेबस कंप्लीट करना है। बेटा सिलेबस केवल कॉपी पे नहीं कंप्लीट करना है, सिलेबस आपके दिमाग में कंप्लीट होना चाहिए। इसके लिए हमें करना क्या होगा, हमें रेगुलर पढ़ाई करनी होगी, रेगुलर क्लासेस को देखना होगा। बच्चों थर्ड, आपको प्रॉपर notes बनाने हैं। बेटा देखो notes आपको ऐसे नहीं बनाने हैं, notes के लिए स्कूल में कॉपी चेक करने के लिए नहीं बनाने हैं कि हाँ हम तो हमें कल कॉपी चेक कराने के लिए टीचर सिग्नेचर कर देगा। नहीं बच्चों, हमें जो है पढ़ते पढ़ते notes बनाने हैं। हमें पता होना चाहिए अगर ये सेंटेंस यहाँ पर लिखा गया है तो क्यों लिखा गया है। आपको बेटा पढ़ते पढ़ते notes बनाने हैं, उसके बाद आपको शॉर्ट notes बनाने हैं, राइट।
बच्चों, इसके अलावा आपको ढेर सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। बहुत बार हम लोग क्वेश्चंस लगाते ही नहीं है, मैथ्स में हम लगाते ही नहीं है क्वेश्चन, क्यों नहीं लगाते हो बताओ जरा। फिजिक्स में हम न्यूमेरिकल्स प्रैक्टिस करते नहीं है, क्यों नहीं करते हो भाई? भाई गलत बात है ना बेटा। अच्छा एक बात बताओ बेटा, यहाँ पर या फिर क्लास में ही बच्चा टीचर के लिए सौ न्यूमेरिकल्स लगवाना बेटा ये मुश्किल होता है, तो आपको टीचर के भरोसे नहीं बैठना है, आपको Topper बनना है बच्चा। तो आपकी जिम्मेदारी है कि आप अलग से क्वेश्चन लगाओ। आप जो है स्कूल में मान लो दो क्वेश्चन कराए गए हैं, क्लास में मान लो पांच क्वेश्चन कराए गए हैं, तो आप उसके अलावा दस क्वेश्चन खुद से लगाएं। प्लस बच्चों आपको सही टाइम पर रिवीजन भी करना है, वरना बच्चा क्या होगा, आप आगे का पढ़ते जाओगे पीछे का खाते जाओगे, है ना। तो बच्चों आपको रिवीजन भी करना है। इसके अलावा आपको बेटा हर सब्जेक्ट की प्रिपरेशन करनी है। ऐसा नहीं करना है कि सिर्फ और सिर्फ मैथ्स पढ़े जा रहे हो, संस्कृत पढ़े जा रहे हो, हिंदी पढ़े जा रहे हो, नहीं, आपको हर सब्जेक्ट को टाइम देना है। ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि आपने किसी सब्जेक्ट को बाइकआउट कर दिया। जैसे मान लो आप एसएसटी पढ़ ही नहीं रहे हो, अब जब लास्ट मोमेंट पढ़ने जाओगे तो बेटा बताओ जरा समंदर जैसा सिलेबस उसमें डूब नहीं जाओगे, बताओ जरा। तो बच्चों में पहले से ही तैरने की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, है बात की नहीं। तो बच्चों आपको हर सब्जेक्ट बेटा जो है प्रिपेयर करना है। और बेटा जी अगर आप इन फाइव रूल्स को अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट कर लेते हो, फाइव रूल्स को बेटा जी जो है अपने दिमाग में रखते हो कि यस मैं टारगेट बेस्ड स्टडी करूंगा, हर दिन पढ़ाई करूंगा, अपने notes खुद से बनाऊंगा, सही टाइम पर सिलेबस कंप्लीट करूंगा, खुद से सेल्फ स्टडी करूंगा, हर सब्जेक्ट को पढ़ूंगा, बेटा जी क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे आप, तो कैसे आप Topper नहीं बनोगे। तो बेटा जी ये फाइव रूल्स मैंने बता दिए हैं, पर इन फाइव रूल्स को फॉलो करना आपका काम है। तो आपको जल्दी से कमेंट करके बताना है कि आप में से कितने बच्चे आज से ही इन फाइव रूल्स को अप्लाई करने वाले हैं। फटाफट से बेटा कमेंट करना और बताइएगा आपको आज का सेशन कैसा लगा है। बाकी बच्चा आप नेक्स्ट टाइम कौन सी प्रॉब्लम पर बेटा जी जो है आप चाहते हो कि मैं सेशन लेकर के आऊँ, कमेंट करना मत भूलिएगा। मिलूंगी आपसे बेटा अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय बच्चा, टेक केयर, ख्याल रखिए अपना। बाय बाय बच्चा, टेक केयर।